1 लाख रुपए एक बार में इन्वेस्ट करने पे आपको मैच्योरिटी पे मिलेगा 66 लाख रुपए का कॉर्पस। ऐसे जानेंगे आज के इस वीडियो में। ये फंड ना सिर्फ आपको बैंक एफडी और पोस्ट ऑफिस की आरडी स्कीम से ज़्यादा रिटर्न प्रोवाइड करती है, बल्कि साथ ही साथ ये आपको रिटायरमेंट को भी सिक्योर करती है। तो मैं हूं CA finalist Rajeev and welcome to yet another video FINFLEET. अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SBI blue chip fund direct growth plan के बारे में। अब हम इस MUTUAL FUND के पिछले पास्ट रिटर्न पर नज़र डाल लेते हैं। पिछले पास्ट रिटर्न पर नज़र डालें तो पिछले एक साल का एवरेज रिटर्न है 3.3% और पिछले तीन साल का एवरेज रिटर्न है 16.8% और पिछले पाँच साल का एवरेज रिटर्न है 12%। और जब से ये MUTUAL FUND लॉन्च हुआ है तब से इस MUTUAL FUND ने अपने इन्वेस्टर को 15.5% का कंसिस्टेंटली रिटर्न दिया है। अब हम इस MUTUAL FUND को कैलकुलेटर से कैलकुलेट करके देख लेते हैं कि हमें कितना लमसम अमाउंट इन्वेस्ट करने पे, कितना टाइम होराइजन पे कितना रिटर्न देखने को मिलेगा। अगर हम इस MUTUAL FUND में 1 लाख रुपए एक बार में लमसम अमाउंट इन्वेस्ट करते हैं और हम अपने पैसे को 3 सालों के लिए इन्वेस्ट करते हैं तो 3 साल के बाद आपका इन्वेस्टमेंट अमाउंट डेढ़ गुना बढ़कर यानी कि 1,52,807 रुपया हो जाएगा। वहीं हम 1 लाख रुपया अपने इन्वेस्टमेंट को 3 साल से बढ़ाकर 5 साल कर देते हैं तो 5 साल के बाद आपको 2 टाइम्स बढ़ के आपका पैसा मिलेगा, यानी कि 2,01,136 रुपया मिलेगा। वहीं हम अपने इन्वेस्टमेंट को 1 लाख रुपया 5 साल से बढ़ाकर 10 साल कर देते हैं तो आपको मेच्योरिटी पे 4,04,556 रुपया मिलेगा। वहीं हम 1 लाख रुपया 15 सालों के लिए इन्वेस्ट करते हैं तो 15 साल के बाद आपको मेच्योरिटी पे मिलेगा 8,13,706 रुपया। वहीं हमें 1 लाख रुपया अगर 20 सालों के लिए इन्वेस्ट करते हैं तो आपको मेच्योरिटी पे मिलेगा 16,36,654 रुपया। वहीं हम 1 लाख रुपया अपने इन्वेस्टमेंट को 25 साल के लिए करते हैं तो आपको 25 साल के बाद आपको मेच्योरिटी पे मिलेगा 32,91,895 रुपया। अगर कोई व्यक्ति आप में से कोई अपने रिटायरमेंट को सिक्योर करना चाहते हैं और लंबे पीरियड के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं, जैसे कि 30 सालों के लिए, तो अगर आप 1 लाख रुपया 30 सालों के लिए इन्वेस्ट करते हैं तो 30 साल के बाद आपको मेच्योरिटी पे मिलेगा 66,21,177 रुपया। वहीं इस MUTUAL FUND के कई रेटिंग वेबसाइट ने 4 स्टार रेटिंग दिया है। क्योंकि ये स्कीम एक ब्लू चिप फंड है, इसलिए ये अपने इन्वेस्टर का सारा पैसा इंडिया की टॉप ब्लू चिप कंपनी में इन्वेस्ट करती है। इस MUTUAL FUND के पोर्टफोलियो में टोटल 53 कंपनी है।
जैसे ICICI bank, Reliance Industries, L N T, H D F C, S B I, Mahindra and Mahindra and etcetera. अब जानते हैं इस MUTUAL FUND SCHEME के इन्वेस्टमेंट ऑप्शन के बारे में। तो आपको इस स्कीम में एस आई पी और लमसम दोनों तरीके से इन्वेस्ट करने का ऑप्शन दिया जाता है। बात करें एस आई पी की तो इसके लिए आपको मिनिमम पाँच सौ रुपये की जरूरत पड़ेगी। वहीं अगर आप एस आई पी नहीं करना चाहते हैं और लमसम अमाउंट इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको मिनिमम पाँच हज़ार रुपये की आवश्यकता पड़ेगी। इस MUTUAL FUND SCHEME में आपको मैक्सिमम एस आई पी और maximum lump sum amount invest करने की कोई भी लिमिट नहीं रखी गई है। अब जानते हैं इस MUTUAL FUND के एक्स-, कुछ एक्स्ट्रा बातें। इस MUTUAL FUND SCHEME का एक्सपेंस रेशियो की बात करें तो है पॉइंट नाइन जीरो परसेंट। वहीं एग्जिट रेट की बात करें तो है एक परसेंट। एक परसेंट एग्जिट रेट तभी लगेगा जब हम इस स्कीम में इन्वेस्ट करने के एक साल के भीतर अपने MUTUAL FUND यूनिट को सेल आउट कर देते हैं। अब जानते हैं इस MUTUAL FUND के टैक्स ट्रीटमेंट के बारे में। अगर आप इस MUTUAL FUND में इन्वेस्ट करने के एक साल के भीतर अपने यूनिट को बेच देते हैं और उस यूनिट पे आपको प्रॉफिट हो रहा है तो आपको यहाँ पे पंद्रह परसेंट का शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन देना पड़ेगा। वहीं अगर आप इस MUTUAL FUND SCHEME में इन्वेस्ट करने के एक साल के बाद अपनी यूनिट को बेचते हैं और आपका प्रॉफिट एक लाख रुपए से ज़्यादा हो रहा है तो जो भी आपको प्रॉफिट हो रहा है उस पर आपको दस परसेंट का लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन देना पड़ेगा। तो आपने आज के इस वीडियो में जाना SBI BLUE CHIP FUND के बारे में। हमने इस MUTUAL FUND SCHEME के पिछले पास्ट रिटर्न पे नज़र डाला, हमने कैलकुलेटर से कैलकुलेट करके देख लिया कि हमें कितना लमसम अमाउंट इन्वेस्ट करने के लिए कितना टाइम होराइजन पे कितना रिटर्न देखने को मिलेगा। हमने इस MUTUAL FUND SCHEME के पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन के बारे में जाना, हमने यहाँ पे इन्वेस्टमेंट ऑप्शन के तरीके के बारे में जाना और लास्ट में हमने टैक्स ट्रीटमेंट और एक्स्ट्रा नॉलेज के बारे में बात की। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इन्वेस्टमेंट की ऐसे ही नई वीडियो में।